नमस्कार। दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम Chameli की इस नई प्रस्तुति में मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एक टीचर, एक गुरु, और उनका आज हम स्वागत करना चाहते हैं ये बोलकर, गुरु गोबिंद दोऊ खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोबिंद दियो बताए। भगवान और गुरु में सबसे पहला दर्जा किसे दिया जाता है? गुरु को, क्योंकि भगवान से मिलाने वाले वही हैं। हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं ऐसी ही एक टीचर जो हिंदी भाषा की प्रेमी तो है ही, बल बल्कि ना केवल बच्चों से जुड़ी है, टीचर्स से जुड़ी है, भाषा से जुड़ी है और हिंदी के माध्यम से कई सारी ज़िंदगियों से जुड़ी हैं। डॉक्टर मंजू शर्मा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में।
नमस्कार, नमस्कार।
आ, आप हिंदी से जुड़ी हैं, बच्चों से जुड़ी हैं, टीचर्स से भी जुड़ी हैं, आप खुद एक अध्यापक हैं, तो आपकी हिंदी के प्रति जो रुचि थी, जो प्रेम था, जिसको आपने शिक्षक के रूप में ले जाने की ये जो एक यात्रा शुरू करी है, वो कहाँ से शुरू हुई?
जी। हिंदी की बात यदि हम करें तो मैं गर्व से कहना चाहूँगी कि मेरी मातृभाषा भी हिंदी है और मातृभाषा और माँ का स्थान कोई नहीं ले सकता।
जी।
आ, इस तरह से जब हमारी पढ़ाई जो हुई मेरी वो हिंदी माध्यम से ही हुई।
ट्रू। अच्छा।
आ, पढ़ने से पढ़ाने तक के सफ़र में आ, कई जो है पड़ाव आए और उसे हम पार करते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं।
जी। जी।
हिंदी के प्रेम की बात आपने कही तो उसमें ये होता है कि जब हिंदी समझ में आने लगती है तो हिंदी का हर लम्हा अपना हो जाता है।
जी। वाह!
तो बहुत अच्छा लगता था मुझे हिंदी पढ़ना और फ़िल्में ये सब तो रही हैं।
जी।
टीचर की बात यदि मैं कहूँ तो माँ बताती हैं कि जब मैं खेलती थी बचपन में उसमें भी मैं टीचर ही बनती थी।
<laughs> अच्छा।
तो इस तरह से हो सकता है कि ये टीचर बनना या अध्यापक बनना या जो गुरु आप कह रही हैं जो भी बनना है इस तरह से रहा है।
जी। टीचर बनना शायद आपके डीएनए में ही था, आप शायद पैदा टीचर बनने के लिए हुई थी, बच्चों की ज़िंदगी को छूने के लिए। वो कहते हैं ना कि अगर आप अपने आप को इम्प्रूव करना चाहती हैं या खुद आप अगर कुछ सीखना चाहते हैं तो आप उसे पहले सिखाइए, पढ़िए, क्योंकि जब आप बच्चों से जुड़ती हैं, उनकी क्यूरियोसिटी से जुड़ती है, उनकी जिज्ञासा से जब जुड़ती है, तो खुद को अपडेटेड रखना और खुद को पढ़ के उस लेवल तक लेकर आना ही एक बहुत डिफ़िकल्ट जर्नी होती है। आप अपनी माँ से शायद ज़्यादा जुड़ी हैं, आप माँ की भी बहुत बात कर रही हैं, तो ज़ाहिर सी बात है कि इस मुकाम तक आपको लेकर आने में आपकी माँ का बहुत बड़ा हाथ रहा है, आपकी इस जर्नी में आपको एनकरेज करने में। तो किस तरह की मुश्किलें आई आपकी life में और आप जिस तरह यहाँ पर पहुँची हैं आज?
जी, आ, जिस तरह से आप कह रही हैं कि आ, माँ का जो स्थान है वो तो है ही और माँ की प्रेरणा तो मुझे मिलती मिली है, जबकि मेरी माँ अनपढ़ हैं, मैं पढ़ना लिखना नहीं जानती, लेकिन वो शिक्षित हैं।
जी। अच्छा। अच्छा।
और जीवन में किसी मुकाम तक पहुँचना है तो उसमें दो लोग साथ में होते हैं, एक माँ का स्थान है और दूसरा गुरु का है, क्योंकि वो ऐसा शिल्पी है कि वो हमें गढ़ता है और एक सुंदर आकार देकर इस समाज में पहुंचाता है, जिससे कि हम अपनी ज़िम्मेदारियों को समझें और ज़िम्मेदारियों को हम अगर गलत हो रहा है, सही हो रहा है, तो हम तुरंत वहाँ पर समझते हैं कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए।
ट्रू। जी। जी।
तो गुरु और माँ दो का स्थान रहा है। और आपने कहा कि शिक्षक बनना किस तरह से पड़ा, तो इत्तेफाक से, संयोग से मैं आपसे बताना चाहूँगी ये बात कि अध्यापक दिवस, शिक्षक दिवस ही मेरा जन्मदिन भी है।
अरे वाह!
जी, और आपने कहा कि इन समस्याओं का, मैं समस्याएं इनको नहीं कहूँगी, मैं इसे चुनौतियाँ कहूँगी, कहना पसंद करूँगी, क्योंकि चुनौतियाँ जो है वो समस्या जो है वो ये होती है कि कहीं ना कहीं हमें रुकावट बनती है।
जी। जी।
चुनौतियाँ इस तरह से होती हैं कि आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती हैं।
प्रेरणा देती।
और मेरा राजस्थानी परिवेश रहा है, तो ये तो सर्वविदित है कि लड़कियों के लिए जो है थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ने के लिए, आज की बात अलग है, मेरे बचपन की मैं बात करूं तो ये था कि भाई चिट्ठी लिखनी आ जाए, ससुराल से माँ को चिट्ठी लिख दे, वो काफ़ी है।
अच्छा। जी। अरे! <laughs>
तो ऐसी परिस्थितियों में मैंने पढ़ाई की है।
अच्छा।
और मुझे हरिवंश राय बच्चन जी की वो कविताएं, वो कविता हमेशा बल देती है, तू न रुकेगा कभी, तू न थकेगा कभी, कर शपथ कर शपथ कर शपथ।
वाह!
और ऐसा ही है कि बहुत सारी चुनौतियाँ आई, संघर्ष आए, लेकिन मैंने अपनी पढ़ाई नहीं रोकी। और मुझे बड़ा गर्व होता है, बड़ी खुशी होती है यह बताने में कि मैं अपने गांव की पहली लड़की हूँ जिसने दसवीं पास की है और पहली लड़की हूँ आज तक जिसने पीएचडी की है, डॉक्टरेट हासिल की है।
अरे! फैंटास्टिक। ये सुनकर, ये जानकर बहुत अच्छा लगा कि आप राजस्थान, जहाँ पे एक मेंटालिटी होती है कि नहीं बेटियों को हम पढ़ाएंगे नहीं, बट जैसे आपने बोला कि सिर्फ चिट्ठी लिख ले माँ को ससुराल से, वहाँ से आप हैदराबाद तक आई और यहाँ पर आपने अपनी पीएचडी कंप्लीट करी। I am sure आपके गांव में आज आपकी मिसाल दी जाती होगी कि हमारे गांव की बेटी आज इस स्तर पर पहुंची है। आप चिरेक स्कूल में हिंदी पढ़ाती है, पिछले 20 साल से आप education के इस फील्ड से जुड़ी हैं, ना केवल बच्चों को बट टीचर्स को भी आप पढ़ाती हैं।
इस इसकी शुरुआत कैसे हुई? आपने आ, मतलब अपनी साहित्य की इस जर्नी, हिंदी के इस प्रेम को लेकर टीचिंग में आने का कब फैसला किया और क्या आपकी शुरुआत रही?
जी, हैदराबाद राजस्थान से हैदराबाद आने में भी मेरी शिक्षा ही जो है महत्वपूर्ण स्थान रखती है।
जी।
बीएड करने के लिए जिस तरह से मैं यहाँ आई थी और फिर मैं यहीं की होकर रह गई।
<laughs> अरे वाह!
यहीं से फिर मैंने सारी अपनी उच्च शिक्षा प्राप्त की और इस यात्रा में, इस शैक्षिक यात्रा में आदरणीय ऋषभदेव शर्मा जी का मैं नाम लेना चाहूँगी बड़े गर्व से, क्योंकि वो मेरे गुरु रहे हैं और उन्होंने हमेशा और आज तक यही एक फ़ोन आ जाता है कि क्या लिखा पढ़ा, तो ये जो चीज़ें हैं हमारा मनोबल बढ़ाती हैं कि जहाँ कहीं हम रुक रहे होते हैं वहाँ हमारा मनोबल बढ़ाती हैं और हमें लगता है कि नहीं, हमारे पीछे कोई है और हमें नया पढ़ना चाहिए।
जी। जी। अच्छा। जी। <laughs> जी, जी।
बीएड कॉलेज में ही मैंने अपने अध्यापन की यात्रा कहें कि शुरू कर की थी मैंने वहीं पर, और वहाँ से फिर मैं चिरक में मैंने जो है एक अध्यापक की हैसियत से गई मैं वहाँ पर, और आज 20 साल हो गए हैं।
अच्छा। जी। अच्छा।
मैं चिरक में आज भी वहीं पर हूँ, कार्यरत हूँ।
अरे वाह!
और जैसे कि आपने कहा कि आप अध्यापक बच्चों से जुड़ी हुई, हाँ, बच्चों से जब हम जुड़े होते हैं तो हमें अपने आप को अपडेट रखना ही पड़ता है, क्योंकि ये एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी कि शिक्षण के क्षेत्र में जो परिवर्तन आए हैं, आमतौर से ये जुमला है कि क्या करते हो, जाके पढ़ाना ही है, बच्चों को डांटना ही तो है, लेकिन आज हम 21वीं सदी में जी रहे हैं तो यहाँ पर ज़मीन आसमान का अंतर आ गया है।
बिल्कुल। जी। अरे नहीं। <laughs> जी, जी, जी।
पहले की शिक्षा शिक्षण के क्षेत्र में हम मैं विशेष करके कहना चाहूँगी, क्योंकि आज के जो बच्चे हैं, जो विद्यार्थी हैं, वे बहुत जागरूक हैं, वे बहुत जिज्ञासु हैं, और जब तक जिज्ञासा उनकी हम शांत न करें तो फिर हम आगे नहीं पढ़ा सकते।
जी। जी। जी।
इसीलिए अपने आप को अपडेट रखना बहुत ज़रूरी है। मैंने महसूस किया है जब जब मैंने अपनी कक्षा में गई हूँ और अपने विद्यार्थियों से बात की है, तो विषय कोई भी हो, चाहे हम कविता पढ़ा रहे हैं, कहानी पढ़ा रहे हैं, लेकिन इसे जब हम अपने परिवेश से, जो समकालीन परिवेश से हम जोड़ते हैं, तो बच्चा उसमें आनंद उठाता है, क्योंकि वह उस स्थिति से को पहचानता है, वो जानता है।
जी, बिल्कुल। हुँ।
इसीलिए उसका जो पढ़ना लिखना है वो आसान हो जाता है, रोचक हो जाता है।
ट्रू।
यही चीज़ है कि अपने आप को अपडेट रखना बहुत ज़रूरी होता है।
जी, और ये भी है कि अगर जैसे बोलते हैं ना कि टीचर अच्छी हो, आपने भी बोला आपकी ज़िंदगी में आपकी गुरु का बहुत बड़ा स्थान स्थान है। तो अगर जैसे गुरु अच्छा है, गुरु हमारे हमसे सब्जेक्ट कनेक्ट करवा सकता है यदि, तो बच्चे का उसमें ऑटोमेटिकली इंटरेस्ट काफ़ी जुड़ जाता है, बच्चे को भी उस सब्जेक्ट में मज़ा आने लगता है। तो बच्चे की इस आ, भाषा को लेके जो प्रेम है उसे आगे बढ़ाने में गुरु का बहुत बड़ा हाथ होता है। तो आप पे एक बहुत ना केवल शिक्षिक रिस्पॉन्सिबिलिटी बल्कि एक बहुत बड़ी सामाजिक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि आप बच्चों की भाषा के प्रति, जैसे आज हम हमारी भाषा बहुत बदलती जा रही है, हम इंग्लिश में और हिंदी इंग्लिश के मिक्सचर में भाषा उतनी शुद्ध नहीं रही आज। इसमें हिंदी के प्रति जो प्रेम है, हमारी जो राष्ट्रभाषा के प्रति जो प्रेम है, उसे जगा कर रखना, बच्चों को उससे जोड़ कर रखना एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो ये as a teacher I think आप बहुत बहुत काबिल तारीफ़ काम कर रही हैं <laughs> क्योंकि आप ना केवल बच्चों से जुड़ी हैं बट टीचर्स से भी जुड़ी हैं। तो आपका जो फीडबैक का जो मैकेनिज़्म है, आपका जो अ, लोगों से जुड़ने का तरीका है, वो टू फोल्ड है। आप यहाँ से इंफॉर्मेशन लेती है, यहाँ इम्प्लीमेंट करती है, यहाँ से इंफॉर्मेशन लेती है और यहाँ इम्प्लीमेंट करती है। तो टीचर्स के साथ आप किस तरह का काम कर रही हैं और वो किस तरह का प्रभाव ला रहा है आपके टीचर की इस जर्नी में, इसके बारे में हमें बताइए।
जी, आ, टीचिंग जैसे कि मैंने बताया कि आज चुनौतीपूर्ण है, किसी भी अध्यापक के लिए आसान नहीं है कि वो कक्षा में गया और इसे साधारण तरह से पढ़ा दिया।
जी। जी।
क्यों इसी को लेकर मैंने मैं बहुत सारी वर्कशॉप्स जैसे करती हूँ जिसमें यही मेरा आधार होता है कि भाषा कौशल जो है जिस पर भाषा खड़ी है, यानी कि जो उसके जो चार पिलर हम कह सकते हैं, तो भाषा कौशल पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है।
जी। जी।
यही बात हम बच्चे के साथ भी करते हैं कि सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, ताकि वह पूरी तरह से भाषा को सीख सके।
जी।
यही चीज़ मैं अपने कार्यशाला के दौरान अपने शिक्षकों से, जो मेरे सहयोगी होते हैं और भारत के कई क्षेत्रों में मैंने वर्कशॉप्स की हैं, वहाँ पर मैंने देखा है कि अलग-अलग क्षेत्र में होने के बावजूद अध्यापक की जो चुनौती है वो एक जैसी है कि बच्चे रुचि नहीं ले रहे हैं, हिंदी किस तरह से पढ़ाई जाए, बच्चे हिंदी पढ़ते ही नहीं हैं।
<laughs> अच्छा। हाँ।
तो मेरी ये कोशिश रहती है कि छोटी-छोटी एक्टिविटीज़ को लेकर और छोटी-छोटी जो चीज़ें हैं उससे हम शुरू करते हैं और तो उसको ऐसा नहीं है कि एक दिन में सब कुछ नहीं सीखा जा सकता, हमें उसे स्टेप बाय स्टेप ले जाना पड़ता है।
अच्छा। इंटरेस्टिंग। जी।
तो हम उसी जो शिक्षण की पूरी प्रक्रिया है उसको हम जो है आ, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, ये तो हमारा महत्वपूर्ण चीज़ें हैं ही हैं।
जी। जी।
इसमें कि अध्यापक क्या करेगा, अध्यापक को बड़ा अलर्ट होना पड़ता है कि वैसे भी शिक्षण में हम देखेंगे कि सारे बच्चे एक जैसे नहीं होते हैं, कोई सुनकर सीखता है, कोई पढ़कर सीखता है, कोई बोलकर सीख और कोई देखकर भी होता है।
अच्छा। जी। ट्रू।
तो हमारी कक्षाओं में अधिकतर जैसे मैं चाहती हूँ कि हिंदी को लेकर वैसे एक पूर्वाग्रह है कि हिंदी तो केवल किताबों से पढ़ाई जाती है, लेकिन ऐसा नहीं है, समय बदला है और इस समय के दौरान हमें भी तकनीकी को अपनी कक्षा में लेकर आना होगा।
अच्छा।
यदि हम तकनीकी से दूर हैं तो हम पूरी तरह से आज के बालक को, आज के विद्यार्थी को अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंचा पाएंगे।
नहीं पहुँचा सकते, वेरी ट्रू।
तो इसमें वीडियो लेना है, ऑडियो लेना है, क्योंकि बच्चे मज़ेदार चीज़ों से जल्दी सीखते हैं, तो हमारा काम हो जाए कि बच्चा पढ़ ले और सीख ले।
जी।
क्योंकि आज जो शिक्षण प्रणाली है वो भी ये नहीं कहती कि आपने जो है पढ़ लिया, रट लिया और फिर कल एग्ज़ाम में दे आए या परीक्षा दे आए।
हम्म। जी।
ऐसा तो कभी होना ही नहीं चाहिए था, लेकिन होता रहा।
हाँ।
आज काफ़ी बदलाव आ रहे हैं, समय बदल रहा है, तो उसे ना समझ विकसित करना, जो समझ है वो विकसित होनी चाहिए बच्चे की, तब जाके वो केवल, क्योंकि हम जो भाषा सिखा रहे हैं वो केवल परीक्षा तक सीमित नहीं है, वो कहीं बोल रहा है तो उसकी बोलने से ये समझ में आना चाहिए कि इसे हिंदी आती है।
समय बदल रहा है, ट्रू। जी। ट्रू। जी।
और फिर हिंदी के प्रति प्रेम की बात आप कहें तो आपने बहुत अच्छी बात उठाई, क्योंकि आज चाहते ना चाहते हुए भी अंग्रेज़ी का एक <laughs> माहौल है।
जी।
ऐसे में बच्चा जो है वो भ्रमित है आज का, क्योंकि परिवार कुछ और कहता है, स्कूल में हम कुछ और कहते हैं, इसमें वो भ्रमित है कि कौन सी भाषा सीखनी चाहिए।
ट्रू।
तो अगर हम ये कहें कि आपको हिंदी सीखनी है, आपको इस तरह से हिंदी पढ़नी है, आवश्यकता ही नहीं है, मैं समझती हूँ।
जी।
यदि हम हिंदी से प्रेम करते हैं और हमारे हर लहजे में हिंदी की जो रस आता है, तो बच्चा अपने आप जो है उससे प्रभावित होता है।
जी।
तो यही चीज़ें मैं अपने अध्यापकों से कहती हूँ कि एक्टिविटी के माध्यम से, गतिविधियों के माध्यम से हम जो है बच्चे में सबसे पहले रुचि जागृत करें।
अच्छा। ट्रू।
यदि रुचि नहीं है तो फिर हम कालांश में जाते हैं और कुछ ज़्यादा नहीं कर पाते।
आप कितना भी कुछ कर लो बच्चे पे वो इच्छा जागरूक नहीं होगी।
जी।
तो ये बहुत आपने इंटरेस्टिंग एक जो टेक्निक बताया है कि छोटी-छोटी एक्टिविटीज़ करो बच्चों के साथ, उनका इंटरेस्ट पहले उसमें जागरूक करो एंड फिर आप एक्सपेक्ट करो कि बच्चा पूरी तरह से उसमें घुलने की कोशिश करे।
जी।
तो आप जैसे 20 साल से चिरेक में पढ़ा रही हैं, आप हिंदी से जुड़ी रही हैं, बच्चों से जुड़ी रही हैं, क्या डिफरेंस आपने देखा या क्या चेंज आपने देखा इन 20 सालों में बच्चों में? जैसे तकनीकी के बारे में आपने बताया, वो तो फैक्ट है आज की डेट का, बट किस तरह से भाषा के प्रति जो एक इंटरेस्ट होता है बच्चों में 20 साल से लेकर अब तक की इस ग्रोथ के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि आप बहुत क्लोजली जुड़ी हैं इन चीज़ों से।
जी जी। यदि आप बच्चे यानी विद्यार्थियों की बात आप करती हैं तो बहुत बड़ा बदलाव है।
अच्छा।
जी। पहले जिस तरह से हम पढ़ाते थे, हम बातचीत करते थे, वो काफ़ी बदली हैं। हर आ, मैं कहूँगी कि जैसे बदलाव कहाँ नहीं आया, शिक्षा में बदलाव आया है, बातचीत में बदलाव आया है।
अच्छा।
और बदलाव इसमें नहीं कह सकते कि पहले बच्चे हिंदी नहीं सीखते थे, आज ही सीखते हैं, लेकिन आज जो सोशल मीडिया पे जिस तरह से वो हिंदी में सुनते हैं चीज़ें, वो ज़्यादा उन्हें आकर्षित करने लगी हैं।
ट्रू।
अब इससे भी कई प्रकार ऐसा हो जाता है कि अगर विद्यार्थी सोशल मीडिया पे ज़्यादा समय बिताएँगे, क्योंकि पहले जब मैं बात करूँ 20 साल पहले की, तो ये वहाँ नहीं था। कोरोना के बाद में तो हर जी हम सभी जो है एकदम ऑनलाइन हो गए हैं, जुड़ गए हैं इन चीज़ों से।
और ज़्यादा, हाँ।
तकनीकी का ज़्यादा से ज़्यादा हम उपयोग करने लगे।
जी।
इसके फ़ायदे भी हैं, इसके नफ़े नुकसान दोनों ही हैं। तो पहले का विद्यार्थी जो है वो पूरी तरह से अपने अध्यापक पर और अपनी कक्षा पर निर्भर करता था कि यहाँ से जो चीज़ें मिलेंगी उससे फिर मैं समझ कर आगे बढ़ूँगा। लेकिन आज इतने ज़्यादा तकनीकी में हम कहें कि सोशल मीडिया के द्वारा देख लीजिए या किताबें ऑनलाइन हो गई हैं, पुस्तकालय ऑनलाइन हो गए हैं, <laughs> इससे वो जो है कहीं ना कहीं अपने आप को जोड़ लेता है, ये है।
अच्छा।
आ, हिंदी की बात तो ये हुई। दूसरी बात ये है कि कई बार ऐसा होता है कि आज का युवा जो है वो अपने मूल्यों को छोड़ रहा है या इस तरह की बातें बहुत सारी आती हैं, लेकिन मैं इन बा इस बात से सहमत नहीं हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि जो पाठशाला है, मूल्यों की पाठशाला है, वो उसका परिवार है। वहाँ से चीज़ें आएंगी तो वो कहीं ना कहीं बच्चों में दिखाई देती हैं।
So true. जी।
और यदि हम भारी भरकम, जैसे कबीरदास जी कहते हैं कि पोथी पड़ी पड़ी जगमुआ, पंडित भया न कोई, एक अशिर पीयू का पढ़े सो पंडित होए, आज भी वही बात लागू होती है। यदि हम बड़ी बड़ी किताबें पढ़ लेते हैं लेकिन हमारे बीच मूल्य नहीं है, हम किसी का आदर नहीं करते हैं, अच्छी बातें नहीं करते हैं, इंसानियत को हम नहीं जगाते हैं, तो फिर हमारा पढ़ना व्यर्थ है।
व्यर्थ है।
तो बहुत सारे बदलाव हैं, लेकिन हर बालक में आज भी वही चुनौती मैं आ, देखती हूँ, हर बालक में वही ललक है। तो बदलाव इस बात से आया है कि उसका जो हम कहें कि रास्ते बदल गए हैं, उसके लक्ष्य वही है, रास्ते बदले हैं, उसे और रास्ते मिल गए हैं, उसे कई रास्ते मिल गए अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए।
जी। अच्छा, हाँ। करेक्ट।
तो इस तरह के बदलाव मैंने देखे हैं काफ़ी।
फैंटास्टिक, बहुत इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव है ये आपका कि अ, रास्ते और बढ़ गए हैं बट लक्ष्य वही है। अब वो रास्ता सही है, गलत है, पर लक्ष्य अल्टीमेटली हमारा वही है। उसमें बच्चे को उस सही रास्ते पर ले जाना, उसे अपने उस लक्ष्य तक पहुंचाना, अ, एक एक गुरु की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप उससे बहुत क्लोजली जुड़ी हैं।
बिल्कुल है, बिल्कुल है। गुरु का नाम इतना बड़ा है, टीचर जो है वो केवल टीचिंग नहीं करता है, वो बनाता है उसे। इसीलिए जिम्मेदारी अध्यापकों के कंधों पर ज़्यादा है, क्योंकि वो किसी नॉन लिविंग थिंग को नहीं कर रहा है, वो ऐसे बच्चों को आकार दे रहा है जो समाज, वो भविष्य बनते हैं समाज के, और समाज में आने वाली चीज़ों से फिर वो वो रूबरू होते हैं, मुखातिब होते हैं, तब उन्हें वो समझ काम आती है कि ये सही है या गलत।
बिल्कुल। फ्यूचर बिल्कुल।
जैसे अभी आपने कहा कि लक्ष्य वही है लेकिन रास्ते गलत सही, यही तो विकसित करना है कि उससे सही रास्ता वो चुने, सही रास्ता वो चुने, सही रास्ता वो आ, उस पर वो चले, चाहे तकलीफ़ें आए, कठिनाइयाँ आए, लेकिन हमें इस तरह से, जैसे कबीर जी मुझे बड़े याद आते हैं कि जो गुरु है वो कुम्हार की तरह है, कुंभ बनाता है लेकिन सहारा देता है, पीछे से एक आकार देता है वो।
बिल्कुल।
तो ऐसा ही है, इसीलिए जिम्मेदारी बहुत बढ़ गई।
जी।
और आज के ऐसे समाज में जहाँ तकनीकी के इतने क्षेत्र इतना विकसित हो चुका है, तो बच्चे नहीं जानते कि उसे क्या चीज़ें देखनी चाहिए, क्या नहीं देखनी चाहिए, कौन सी चीज़ें उसे लेनी चाहिए।
ट्रू।
वीडियो गेम्स की बात हम कर सकते हैं। ऐसे में अध्यापक समय समय पर बताएं। अध्यापक के साथ एक और अध्यापक उसके घर में है, उसकी माँ बच्चे की, या परिवार हम कहें, तो वो जो जिस तरह से मतलब उन्हें शिक्षा देंगे, शिक्षा ना कहूँगी समझ देंगे, तो फिर वो अपने सही लक्ष्य तक पहुँचेंगे।
माँ। एंड फाउंडेशन और लाइफ स्किल्स बनाना अपने आप में एक बहुत ज़रूरी एस्पेक्ट है। खैर, पढ़ाई के साथ साथ एक इंसान को तराशना, उसे ज़िंदगी के अच्छे वैल्यूज़ देना, ये भी एक शिक्षक और माँ की जो या परिवार की, जैसे आपने बोला, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है, एक सोशल जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसका आई थिंक आप एक बहुत खूबसूरत एग्जाम्पल है। ये तो हुई आपके टीचिंग की बात या आपके करियर की बात। एक आप में कहीं ना कहीं साहित्य के प्रति, हिंदी के प्रति जो एक बीज है, जो लिखने पढ़ने की आप में खुद एज एन इंडिविजुअल, मतलब मंजू शर्मा जी की जो इच्छा है, जो प्रेम है, तो आप लिखती हैं, आप कविताएं लिखती हैं, तो साहित्य की में लिखने की और इस इसमें रुचि आपकी कैसे जागी?
जी, साहित्य की रुचि तो मेरी बहुत पहले से थी, लेकिन मैं जानती नहीं थी कि साहित्य है क्या।
अच्छा।
क्योंकि मैंने आपको एक खूबसूरत सा उदाहरण देना चाहूँगी कि पहले जो है चीज़ें आती थी तो वो आजकल की तरह प्लास्टिक में नहीं होती थी, वो अखबार या किसी और चीज़, कागज़ के जो लिफाफे होते थे उसमें आती थी।
जी। अच्छा। कागज़ में, हाँ। हाँ।
तो जैसे ही हमारे, जब मैं छोटी थी तो मैं बड़ी सहजता से, बड़े ध्यान से उसे पूरा खोलती थी और फिर उसमें जो भी कुछ है मैं पूरा पढ़ लेती थी।
अच्छा। वाओ!
तो मुझे लगता है कि ये शायद पढ़ने के प्रति ललक मेरे बचपन से रही है।
जी।
एक लम्हा और याद आता है मुझे, जब मैं सिक्स्थ में थी, सिक्स सिक्स या फाइव में थी, तो उस समय जो है मैं जब मुझे लाइब्रेरी में, हम पुस्तकालय में गए, तो वहाँ पर
अच्छा।
एक ऐसी किताब मिली और उसमें मैंने पढ़ना शुरू किया। एक बहुत सुंदर सी कहानी थी उसमें और पढ़ते पढ़ते मुझे अंदाज़ा ही नहीं रहा कि वो कितना समय मैंने वैसे ही जो है लगा दिया।
ओके।
और मेरे अध्यापक थे वो बहुत ज़ोर से हंसे, तीन चार मेरे टीचर्स थे, वो बहुत ज़ोर से हंसे।
अच्छा।
तब अचानक मेरा ध्यान आया, तब वो जो उन्होंने जो शाबाशी दी वो मुझे आज भी याद है।
हम्म। How sweet.
तो ये लगता है कि साहित्य में कहीं ना कहीं रुचि रही है और फिर इस रुचि को इतनी बलवती, इतनी तीव्र बनाया कि मैं ये नहीं कहूँगी कि मैंने सारा साहित्य पढ़ा है, लेकिन कथा साहित्य में मेरी ज़्यादा रुचि है।
जी।
और ये चाट जो लगी मुझे पढ़ने की, ये फिर से मैं दोहराना चाहूँगी कि ऋषभ देव शर्मा जी जब हमें पढ़ाते थे तो उस समय वो इस तरह से उदाहरण देते थे कि जैसे ही क्लास ख़त्म हुई और मेरे कदम सीधे लाइब्रेरी की तरफ, पुस्तकालय की तरफ होते थे।
अच्छा। जी। वाओ!
कई बार मैडम ये कहती थी, हम जब पुस्तक लौटाते तो ये कहती पढ़ लिया? तो मैं कहती हाँ। तो मुझे जब समझ में नहीं आता था कि मैं, तब मुझे एहसास होता है उस चीज़ का कि हाँ उस समय मैं इतना जल्दी जल्दी पढ़ लेती थी चीज़ें। <laughs> तो ये एक तरह से ना, आज मैं बच्चों से भी यही कहती हूँ कि पढ़ना बहुत ज़रूरी है, कि अपनी कहानियाँ, अपने उपन्यास, जो भी जो अपनी इच्छा अनुसार हो उसे पढ़ें।
Very true. जी। जी।
तो ये तो मेरे पढ़ने के प्रति बात हुई। लिखना फिर यहीं से आता है।
अच्छा।
ये होता है ना कि जो पढ़ेगा वो लिखेगा, तो यहाँ से फिर छोटी छोटी चीज़ें हैं। ऐसे ही मैं बताना चाहूँगी कि पहली कविता मैंने एक लिखी थी, कपास की तूड़ियाँ।
अच्छा।
तो वो जो है तुरंत गई हमारे प्रोफेसर दिलीप सिंह के पास, तो उन्होंने बड़ा बड़े खुश हुए और वहाँ से फिर मुझे लगा कि हाँ मुझे कुछ लिखना चाहिए।
अरे वाह! आपको प्रोत्साहन दिया उन्होंने बहुत।
आज जी जी प्रोत्साहन बहुत ज़रूरी है, प्रोत्साहन बहुत ज़रूरी है।
जी। यही फ़ॉर्मूला शायद आज आप अपने बच्चों के साथ भी इस्तेमाल करती हैं कि आप, क्योंकि ये सारी जो सीख आपको मिली है, ये सारा कुछ माहौल जो as a as a person आपको मिला है, यही आप अपने शिक्षा की जो जर्नी है उसमें इस्तेमाल करके आ, हो सकता है कि आपके स्कूल से भी, आपके बच्चों के इसमें से भी काफ़ी पोएट्स और राइटर्स निकले आपके you know प्रोत्साहन से।
बिल्कुल।
तो आपने एक बहुत ही खूबसूरत बात कही कि पढ़ना बहुत ज़रूरी है, किताबों से जुड़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उस उन बातों में, उन शब्दों में जिस तरह से हम खो जाते हैं वो दुनिया ही अलग होती है।
जी।
एंड जिन बच्चों में किताबें पढ़ने की और books पढ़ने की जो एक लगन होती है, एक चाह होती है, ये मेरी गारंटी है कि वो बच्चा कभी बोर शब्द यूज़ नहीं करेगा। वो बच्चा कभी नहीं बोलेगा कि मैं बोर हूँ। तो मंजू जी जैसे बता रही थी कि घर में अगर कुछ आता है तो वो पेपर पढ़ के खोल कर उसे पढ़ती थी। ऐसे बच्चे हमेशा आगे चल के एक तो इंटेलिजेंट बहुत होंगे, वेल रेड होंगे, अच्छे इंसान बनेंगे, क्योंकि शब्दों से, किताबों से जो हमें सीख मिलती है वो लाइफ स्किल्स शायद ही ऐसा माहौल हमें कहीं और मिले।
तो अ, इसी बात पे कहीं मत जाइएगा, अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, वापस आते हैं। जुड़े रहिए हमारे साथ Chameli पर डॉक्टर मंजू शर्मा जी के साथ। Welcome back. Doordarshan Yadagiri के हिंदी प्रोग्राम Chameli की इस प्रस्तुति में आपका स्वागत करते हैं। हम बात कर रहे हैं डॉक्टर मंजू शर्मा जी से, जो कि एक टीचर हैं, चिरेक में 20 साल से हिंदी से जुड़ी रही हैं, काफ़ी हज़ारों बच्चों से ये जुड़ी रही हैं, टीचर्स के साथ जुड़ी रही हैं। साहित्य के प्रति इनकी जो रुचि है, हैदराबाद आकर डॉक्टर ऋषभ देव शर्मा जी के नेतृत्व के माध्यम से आज ये काफ़ी सारी कविताएँ लिखती हैं, काफ़ी सारी कहानियाँ लिखती हैं, प्रकाशित हैं। तो आप हमें ये बताइए कि आप आपने क्या-क्या लिखा है, किस रुचि में, किस फील्ड में आपकी ज़्यादा रुचि है, चाहे वो कविताएँ हो, कहानियाँ हो, हास्य कविता हो, व्यंग हो, किस फील्ड में आपकी रुचि ज़्यादा है और आपने क्या-क्या लिखा है अभी तक?
जी, लिखने में रुचि तो मेरी साहित्य में रही है।
अच्छा।
साहित्य मुझे बड़ा अपना सा लगता है, उसकी जो घटनाएं हैं, जो जिस तरह से लेखक लिखता है।
<laughs> जी। जी।
मैंने शिक्षण के क्षेत्र, शिक्षा के क्षेत्र में भी लिखा है। फुलवारी नाम की जो है पाठ्यपुस्तकें हैं मेरी।
अच्छा।
जी, और व्याकरण की किताबें हैं, मैं और मेरा व्याकरण।
अरे वाह!
इसके साथ साथ ग्लोबल हिंदी जो आई जी सी एस ई के लिए आ, मेरी एक से दसवीं कक्षा तक की पाठ्य पुस्तकें हैं।
जी। वाओ!
कथाकार नासिरा शर्मा, उनके साहित्य में मैंने स्त्री विमर्श पर अपना काम किया है, तो उसको लेकर एक किताब आई है।
फैंटास्टिक।
एक जो है, जैसे मेरी मातृभाषा हम कहें कि बोली राजस्थानी है, तो उससे जो है राजस्थानी मेरी अपनी भाषा है, तो मैंने ऋषभ देव शर्मा जी की जो देहरी स्त्री पक्षीय कविताओं की देहरी पुस्तक थी जिस तरह से, और जी, और इसका मैंने अनुवाद भी किया है।
जी। <laughs> अच्छा। जी। अच्छा। अरे वाह! अच्छा।
हाँ, कहानियाँ मैंने लिखी हैं, कहानियाँ मेरी कई जगह प्रकाशित हुई हैं और उसमें से मेरी तेरह कहानियाँ अभी तक हो चुकी हैं।
जी। वाओ!
छोटे मोटे आलेख तो
<laughs> ज़रूर हम कुछ सुनना चाहेंगे आपने जो लिखा है और आपकी जो एकदम दिल के करीब है आपका कुछ लिखा, तो प्लीज़ हमारी ऑडियंस को आज सुनाइए।
लिखती ही रहती हूँ। जी।
हम भी सुनना चाहते हैं कि आपकी जो फ्लो ऑफ थॉट्स है, जो जो कविता या कहानी आपके दिल के बहुत करीब है, एक तो किस तरह से आप शब्दों का प्रयोग करके उन्हें एक खूबसूरत माला में पिरोती हैं, और दूसरा ये भी जानना चाहते हैं कि कहानियों और कविताओं की लिखने की ये जो प्रेरणा है, मतलब कुछ लोग नेचर से इंस्पायर होते हैं, कुछ लोग प्रेम से इंस्पायर होते हैं, कुछ पॉलिटिकल सिचुएशन से इंस्पायर होते हैं, आपकी इंस्पिरेशन क्या है?
जी, अगर मैं कहना चाहूँ कि किताबों में जो किताबों ने जिस तरह से मुझे प्रेरित किया है, तो मैं महादेवी वर्मा जी प्रसिद्ध साहित्यकार रही हैं, उनका नाम लेना चाहूँगी।
जी। अच्छा। अच्छा।
उनकी श्रृंखला की कड़ियाँ, उनके जो निबंध हैं वो मैंने पढ़े,
अच्छा।
संस्मरण भी पढ़े हैं, उससे मैं काफ़ी प्रभावित हुई उन संस्मरणों से, और ख़ास करके विशेष करके श्रृंखला की कड़ियाँ, जो उसमें कई बार ऐसा होता है कि एक चीज़ बताती हूँ कि स्त्री विमर्श पर जब हमने काम किया तो लोगों का ये होता है कि ये तो स्त्रीवादी हो गए, लेकिन जब मैंने जब अपनी रचनाकार के बारे में बताना चाहूँ कि नासिरा शर्मा, वो इतनी प्रख्यात रचनाकार हैं, उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि स्त्रीवादी, स्त्री गुट इस तरह नहीं है, बल्कि स्त्रियों को सक्षम होने की आवश्यकता है।
अच्छा। जी। हाँ। जी। जी।
तो ये उनकी रचनाएं पढ़कर भी मुझे काफ़ी प्रेरणा मिली।
जी।
ऐसे में ही मेरी मुझे एक बहुत पसंद है कि झुर्रियों के भी अरमान होते हैं, मैंने छोटा सा लिखा जो वृद्धावस्था पर है कि झुर्रियों पर भी के भी अरमान होते हैं।
वाओ! जी।
ऐसे ही छोटी मोटी चीज़ें और भी लिखी, उसमें से एक कहानी मुझे बहुत पसंद है कि मैं सामान नहीं।
अच्छा।
अक्सर ये होता है कि लड़कियों की जब शादी सगाई की बात होती है तो काफ़ी उसे देखा जाता है, परखा जाता है, और इस कहानी में जो मेरी किरदार है वो उस लड़के से पूछती है कि अपना बायोडाटा भेज देना, मैं देखना चाहूँगी।
जी। अच्छा। <laughs> अरे वाह!
इस पर है। अनुवाद की जो बात है तो मुझे कई सारी ही लगभग कविताएं मुझे इसकी प्रिय हैं, उसमें से एक मैं सुनाना पसंद करूँगी, यहाँ पे चाहूँगी।
जी, जी, जी। आपकी ये जो क- कविता का आपने शीर्षक अभी बताया, झुर्रियों के भी अरमान होते हैं।
अब वो मेरी एक छोटी कहानी है, लघु कथा है।
अच्छा, कहा लघु कथा है।
जी।
अच्छा, अच्छा। तो उसकी अ, मतलब ट्रेन ऑफ थॉट या उसका थ्रेड क्या है?
हाँ, अक्सर मुझे विचलित करती हैं चीज़ें कि जो माँ बाप हैं, पालते हैं, पोसते हैं, उसके बाद में उन्हें अलग क्यों कर दिया जाता है?
जी। वाओ!
क्या उनके कोई अरमान नहीं होते? ऐसा इसलिए हुआ कि मैं अपने विद्यालय से एक बार हमारे छात्रों को
जी।
वृद्धाश्रम हम गए थे।
ले गए थे।
हम बच्चों को सिखाते, यही वैल्यूज़ हैं जो चिरक देता है, यही वैल्यूज़ है, सभी विद्यालय देते हैं। तो वहाँ मैंने देखा कि कुछ लोग झूठ बोलकर, कुछ लोग ऐसे ही अपने माता-पिता को छोड़ देते हैं, और मैंने एक दो लोगों से वहाँ बात की तो उन्हें उनसे कुछ नहीं चाहिए। तो मैं युवा पीढ़ी से यही कहना चाहूँगी कि क्यों, क्या ज़रूरत है, क्योंकि आज का जो बूढ़े की बात करूँ मैं, बुज़ुर्गों की बात मैं यदि करूँ, क्योंकि झुर्रियों के भी अरमान होते हैं, उसमें वृद्धों की ही जो है गाथा है, कहानी है। क्योंकि उन्हें बैंक बैलेंस नहीं चाहिए, प्रॉपर्टी तो वैसे ही आनी ही है, फिर भी क्यों उन्हें सामान समझकर एक ऐसे स्टोर में रख दिया जाता है जहाँ पर कबाड़ पड़ा हुआ है। कोई घर आता है तो तुरंत उसके आ, घर का जो नक्शा है वो बदला जाता है और जैसे पुराने सामान की आवश्यकता सामने नहीं रहती वैसे उन्हें या तो हटा दिया जाता है, पीछे रखा जाता है। इन सब चीज़ों से मुझे बहुत तकलीफ़ होती है और मैं नहीं चाहती कि कोई भी बच्चा अपने माता-पिता के साथ ऐसा करे। बस उसमें यही कहानी है।
ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल। मतलब आपकी कहानी का शीर्षक एक्चुअली बहुत अट्रैक्टिव है, इसीलिए मुझे लगा कि आप थोड़ा सा उसके बारे में शेयर करें। आप हमारे लिए एक कुछ पढ़ने वाले थे, प्लीज़।
हाँ, देहरी से ही से मैं एक कविता पढ़ना चाहूँगी जिसमें कहीं ना कहीं जैसे है ना कि स्त्री को विशेष करके, पुरुष और स्त्री दोनों को ही चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन भारतीय परिवेश में स्त्रियों को कुछ ज़्यादा है ना कष्ट उठाने पड़ते हैं, चुनौतियों का सामना करना पड़ता है।
जी। जी। बिल्कुल। जी।
ऐसे में जब स्त्री बोलती है, अक्सर ये माना जाता है गुड़िया, गाय या गुलाम बेचारे हैं।
अच्छा।
तो इस कविता में इसका शीर्षक ही है गुड़िया, गऊ और गुलाम।
<laughs> बाप रे।
इससे मैं राजस्थानी में आ, इसका राजस्थानी अनुवाद सुनाना चाहूँगी।
<laughs> जी।
परसों थे म्हाने, परसों थे म्हाने चीखण हाली गुड्डी जानकर, गुड्डी मतलब गुड़िया, गुड्डी जानकर धरती पर पटक दी और पगा सू कुचल दी, पर मैं कोई ओळमो कोन्या दियो।
गुड़िया।
मतलब मैंने शिकायत नहीं की, ठीक है। काल थे म्हाने, परसों बचपन, काल और अब। तो काल थे म्हाने अपने खूंटे की गाय जानकर म्हारे पैरा में न्याणो बांध दियो। न्याणो गाय को पैरों में जो है रस्सी बांध दी जाती है दूहने के लिए।
रस्सी बांधते हैं, हाँ।
म्हारा थणा ने दू लिया पण मैं कोई उल्हाणो नहीं दियो। आज थे म्हाने अपने हुक्म को गुलाम जानकर, आज थे म्हाने अपने हुक्म को गुलाम जानकर ताती सलाखा, ताती सलाखा गरम सलाखा सू मारी जीभ बाळ दी। और इबी भी चाहो हो कि मैं कोई उलाहणो ना दूं,
अभी भी चाहते हो कि मैं गाना ना दूं?
कि मैं कोई उलाहना ना दूं। गुड़िया समझकर ज़मीन पे पटका, कुछ नहीं कहा। गाय खूंटे से बांध दी, ठीक है, चला। अब मुझे अपना गुलाम समझते हो और फिर मेरी जीभ चलाते हो, यानी कि बोलने की आपको आज़ादी नहीं है।
इजाज़त नहीं है।
ताती सड़ाखा सु म्हारी जीभ बाळ दी और ईबी भी चाहो हो, अब भी चाहते हो कि मैं कुछ ना कहूँ, कोई शिकायत ना करूँ। ना मैं गुड्डी को न्या, ना मैं गाय को न्या, न ही मैं गुलाम हूँ।
वाह!
इस तरह एक और कविता यदि इजाज़त है तो सुनाना चाहूँगी।
ब्यूटीफुल। <laughs> प्लीज़ बिल्कुल, बिल्कुल सुनना चाहेंगे।
इसमें भी स्त्री की आवाज़ है, प्रशस्तियाँ।
जी।
मैं जो कुछ भी पायो खट खट कर पायो, आँच की लपटा पर चाल कर पायो, पावण की खुशी पण कदे नहीं रही। खुशी से पहला हर बार सुनाई देवती माने मारी प्रशस्ति में धोबी की गाली और मंथरा की बोली। शिक्षा हो या व्यापार, प्रसिद्धि हो कि इनाम, हर बार बेही बोला बेही बोला, मैं कुछ न बोल सकी। काफ़ी लंबी कविता है, इसके दो बोल मुझे अच्छे लगे।
वाह! <laughs> ब्यूटीफुल। ये जो औरतों को लेकर जो आपने एक लिखा है कि उनके जीवन में जो स्ट्रगल रहा है, जिस जिस तरह से उन्हें हर चीज़ के लिए मतलब लड़कर आगे अपना हक लेना है, ये काफ़ी बहुत खूबसूरत और स्ट्रॉन्ग वर्ड्स है जो आपने लिखा है और ये हिंदी तो ठीक राजस्थानी में भी उतना ही खूबसूरत लग रहा है।
देख देखिए, चाहे किसी भी भाषा में हो, भाव वही होते हैं, इसीलिए तकलीफ भी वैसी होती है।
तो जी।
तो स्त्री को लेकर चाहे किसी भी भाषा में बोले, कहीं किसी को भी लेकर बोले, भाव जो है उसका माध्यम भाषा है।
जी। जी। आपकी पर्सनैलिटी ऐसे काफ़ी सॉफ्ट, सहमी और स्थिर है, बट आपके वर्ड्स है, आपके जो शब्द हैं और आपकी जो थॉट है, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। मे बी हम हमें ये सिखाया जाता है कि शायद हमें ज़्यादा वोकल नहीं होना चाहिए, बट बट आपने सही में कलम को अपनी ताकत बनाई कि मैं सोचती ऐसा हूँ, मैं शायद ज़ोर से बोल नहीं पाऊँगी बट मैं लिखूँगी ज़रूर। तो ये आपकी पर्सनैलिटी बहुत काबिल तारीफ़ है कि आप अपनी आवाज़ उठाती हैं, बट ऐसी कि सामने वाले को पता चले और उसे सुनाई दे, शायद आवाज़ से नहीं बट भाषा से। तो इसका आ, मैं आपको बहुत अभिनंदन और आभार देना चाहती हूँ।
धन्यवाद।
I am sure कि आपकी इस टैलेंट को कई जगहों में रिकग्नाइज़ किया गया होगा, कई जगह आपको सराहना मिली होगी, तो आपको काफ़ी अवार्ड से, काफ़ी सारे पुरस्कारों से सम्मानित किया गया होगा। प्लीज़ हमें ये बताइए कि कहाँ-कहाँ से आपको ये रिकग्निशन मिला है, कहाँ-कहाँ से आप ये पुरस्कारों से नवाजी गई हैं?
जी, प्रोत्साहन पुरस्कार जो है वो प्रोत्साहन बढ़ाते हैं और मुझे लगता है कि जो मैंने कार्य किया है, जो अपनों से जो शाबाशी मिलती है, अपनों से जो प्यार मिलता है, उससे बढ़कर कोई पुरस्कार नहीं होता।
जी। वो तो है।
लेकिन जिस कर्म क्षेत्र में हूँ, जैसे मेरा मानना है कि कर्म ही पूजा है, तो कर्म क्षेत्र में हूँ, शिक्षा के क्षेत्र में हूँ, इसी से जुड़े हुए कई पुरस्कार मुझे मैंने शिरोधार्य किए हैं। मैं आभारी हूँ जिन्होंने मुझे पहचाना।
जी।
इसमें आचार्य देवो भव एक राष्ट्रीय पुरस्कार मुझे मिला।
अरे वाह!
जी, ऐसे कि इसके साथ साथ शिक्षा के क्षेत्र में भी है, रोटरी क्लब से भी मुझे यही है कि बेस्ट टीचर अवार्ड के रूप में दिया।
अरे वाह!
तब लगता है कि जो हम काम कर रहे हैं उससे अपनी पहचान तो मिल ही रही है।
जी। जी।
इसके साथ साथ हिंदी जो एकेडमी है उसमें भी मुझे शिक्षा भूषण सम्मान से नवाजा गया है।
वाह!
तो कुछ ज़्यादा नहीं, प्रोत्साहन आ, मिलता रहे, यही सबसे बड़ा पुरस्कार होता है।
जी, और ये भी कि लोगों को भी पता चले कि आप किस स्तर पर काम कर रही हैं और अ, क्या आपकी अ, आपकी जर्नी भी किसी के लिए एक इंस्पिरेशन बन सकती है। तो ये पुरस्कारों पुरस्कार मिलना ये एक रिकग्निशन होता है, बट एक सलामी भी होती है लोगों को ये भी पता चले कि आप अ, कितनी तकलीफ़ों से जूझ कर सॉरी कितने अ, <laughs> प्रयत्न कर कर इस लेवल तक आज पहुँची हैं। तो पुरस्कार भी अपने आप में बहुत ज़रूरी होता है। आपकी ये जो जर्नी रही है आज तक की, शिक्षा से जब आप जुड़ी हैं, साहित्य से आप जुड़ी हैं, बच्चों के प्रति आज आप इतना खूबसूरत काम कर रही हैं, टीचर्स के साथ भी आप जुड़ी हैं। आपकी life की इस एक्सपीरियंस को लेकर आज आप हमारे ऑडियंस को जो एक बहुत अच्छा बैलेंस है स्टूडेंट्स, पेरेंट्स, जो भाषा के प्रति जो प्रेमी हैं, उन्हें आप क्या मैसेज देना चाहेंगी?
मैं यही अपना संदेश देना चाहूँगी कि कोई भी भाषा को कमतर ना समझे और हिंदी इस तरह से चारों तरफ आज आप देखेंगे कि हिंदी विदेशों में भी काफ़ी नाम कमा रही है। तो ये उस बच्चे को और हम सबको समझना है कि कोई भी भाषा किसी से कम नहीं होती, क्योंकि भाषा भावनाओं को प्रेषित करती है।
बिल्कुल। ट्रू, वेरी ट्रू।
भाषा एक दूसरे के मिलने का आधार है, एक दूसरे के विचारों को साझा करने का माध्यम है। तो पहले तो ये है कि हमें किसी भी भाषा को कमतर नहीं समझना चाहिए, ये मैं कहना चाहूँगी। यदि पेरेंट्स तक मेरी बात पहुँच रही है तो मैं ये कहना उनसे भी ये गुजारिश करूँगी कि केवल अंकों पर ही ध्यान न देकर वो किस तरह से बढ़ रहे हैं आगे, क्योंकि अंकों का जो अधिकतर हम सभी उस पर हैं कि आपको मार्क्स कम मिल रहे हैं, आपको मार्क्स ज़्यादा मिल रहे हैं, उसको ज़्यादा मिले, तो तुलना ना की जाए अपने बच्चे से किसी की।
जी।
ऐसे में उस बच्चे के अंदर बहुत खूबियाँ होती है, किसी बच्चे में कोई खूबी ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता।
Very true.
अलग-अलग क्षेत्र होते हैं, तो उस क्षेत्र को पहचानें, उनकी जो क्षमताएं हैं उसे पहचानें और उसे फिर वो आगे बढ़ाएं।
जी। जी।
इसमें वो माली का काम करें। ज़रूरत के मुताबिक अध्यापक हों या पेरेंट्स हों, अभिभावक हों, माली का काम करें कि भाई आसपास पौधे के घास वगैरह उगाई है तो बड़े प्यार से वो उसे कटनी छटनी कर देता है, फिर उसे बड़े प्यार से सींचता है। ऐसा ही भूमिका अध्यापक और अभिभावकों की होनी चाहिए, ये मैं कहना चाहूँगी।
जी।
और हिंदी को लेकर ये कहना चाहूँगी, हिंदी बहुत ही प्यारी भाषा है। एक बात आपने कही थी कि कठिन शब्दों की जिस तरह से कि समझ लेते हैं, शुद्ध है, शुद्धता की बात आपने मुझसे पूछी थी, तो ज़रूरी नहीं है कि बहुत ही शुद्ध की बात, शुद्ध के चक्कर में हम फिर अपनी जो सहजता है उसे खो देते हैं।
जी।
आवश्यक है, ज़रूरी है कि जिस संदर्भ की बात हो रही है उसको हम उसी तरह से उसी भाषा के ज़रिए बताएं जिससे कि उसे हर फील्ड का पता चले।
जी।
लेकिन हर समय यदि हम आ, ये बात, ये शब्द सही नहीं है, इसकी जगह ये होना चाहिए था, ऐसा करते हैं तो फिर हमारे विचारों में कहीं ना कहीं रुकावट आ जाती है।
Very true,
इसीलिए भाषा प्रवाह है, उसे प्रवाहित होने दें और हम सब मिलकर जहाँ जिस क्षेत्र में हैं, बहुत ज़रूरी है प्रवाहमय होना।
very true. Thank you, आपने इतना खूबसूरत एक मैसेज दिया हमारी ऑडियंस को, हमारे बच्चों को जो आज ये प्रोग्राम देख रहे हैं। हम ये चाहते हैं कि पेरेंट्स, बच्चे, अगर भाषा के प्रति आपका जो प्रेम है, हिंदी के प्रति आपका जो प्रेम है, उससे जुड़े रहिए। डॉक्टर मंजू शर्मा जी ने भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात कही है कि पढ़ते रहना बहुत ज़रूरी है, किताबों से प्रेम करना बहुत ज़रूरी है। उसकी दुनिया में जिस तरह से वो बचपन में खो गई थी और उनकी टीचर्स ने उन्हें से जगाया था उस आ, उस उस जिस जिस जुनून में आप खो गई थी पढ़ने के, वो आज बहुत दुख की बात है, कम होता जा रहा है, बट उस चीज़ से जुड़े रहना बहुत ज़रूरी है।
जी।
किताबें एक ऐसा माध्यम है जो आपकी आपकी एक नज़रिए को बदल देगा, आपके लिए एक अलग दुनिया खोल देगा। तो डॉक्टर मंजू शर्मा जी का आज ये हम मैसेज यहाँ से ले जाना चाहते हैं, आपको ये देना चाहते हैं, किताबों से जुड़े रहिए, भाषा से जुड़े रहिए, अपनी ज़िंदगी में गुरु और माँ की जो पोजीशन है उसे खूब इज्जत दीजिए, उनसे बहुत कुछ सीखने की कोशिश करिए और इसी तरह दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम Chameli में हमारे साथ जुड़े रहिए। हमारी ये सार्थक कोशिश है कि हम ऐसे खूबसूरत एक्सपर्ट्स को लेकर आए, आपसे बात करें और कई सारी नई बातें आपको बताने की कोशिश करें। हम बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं डॉक्टर मंजू शर्मा जी का कि आज आप दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में आए, हमारे साथ जुड़े।
धन्यवाद।
As a teacher, as a guru, as a mentor, as a guide, as as a writer आज आपने हमसे बहुत खूबसूरत बातें की, बहुत मज़ा आया आपसे बात करके।
बहुत बहुत आभार मुझे यहाँ बुलाने के लिए, धन्यवाद।
फिर मिलते हैं दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम Chameli की अगली प्रस्तुति में। तब तक मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबसे विदा लेती हूँ। नमस्ते।